दूसरों में गलतियां तो सभी को दिखाई देती हैं, पर लोग अपनी अंतरात्मा में झांक कर नहीं देखते कि उनमें कितनी गलतियां छिपी हुई हैं। कामयाबी के रास्ते तो बहुत ही कठिन होते हैं, पर जो चलते हैं सक्सेस उन्हें ही मिलती है। कम से कम कदम बढ़ाओ तो सही। हम जब ठहरे रहेंगे तो कोई काम कैसे कर पाएंगे? हम जितना ही मुश्किल से भागते हैं उतना ही मुश्किलें हमारे पास आती हैं और हमें डराने की कोशिश करती हैं। सभी मुश्किलों का सामना करना चाहिए। फिर हम देखेंगे कि सारी मुश्किलें हार मानकर चली गईं। जीवन में रोज़ एक नई चुनौती, रोज़ एक नई चुनौतियों से लड़ने की टेक्निक हमें लगानी चाहिए, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जीवन की चुनौतियां कभी ख़त्म नहीं होने वाली। जब तक जीवन है तब तक हमारे पास हर पल एक नई चुनौती है, जो इन्हीं चुनौतियों के साथ हमें अपना जीवन जीने के लिए तैयार रहना चाहिए और अपना जीवन खुश रहकर आसान बनाना चाहिए। कभी-कभी हमें किसी की बात इतनी बुरी लग जाती है कि हमें कुछ नहीं दिखाई देता, बस एक ही रास्ता दिखाई देता है कि अब जीना नहीं है। उस समय हमें क्या करना चाहिए? हमारा दुनिया में कोई साथ दे या ना दे, पर हमें खुद का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। हम खुद के साथ रहेंगे, खुद को समझाएंगे, खुद से क्वेश्चन करेंगे, तब जाकर सही रास्ता निकलेगा। हताश होकर बैठने से या कुछ गलत कदम उठाने से अच्छा है कि हम खुद के साथ खड़े रहें। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास सभी लोग रहते हैं, पर खुद को हम सबसे अलग महसूस करते हैं, कोई भी हमारे साथ खड़ा नहीं रह सकता, ऐसा समझते हैं। उस समय कभी भी खुद को अलोन नहीं समझना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो में से एक भी सेंटेंसेस आपको सही लगे हों तो मेरे इस वीडियोस को लाइक ज़रूर करना, तो मुझे पता चलेगा कि आप लोग को ये वीडियोस कितनी पसंद आई।